चाट पकोडी की दुकान चलाने वाले की बेटी ने धनवाद का नाम रोशन किया है। पूरे राज़े में तीसरा रैंक और जिला टॉपर बनी है। वहीं उसके पिता उपेंद्र कुमार साओ ने बताया कि दिहाडी मजदूरी करने के बाद उन्होंने अपने भाई के सहयोग से एक ठेला लगाना शुरू किया और धीरे धीरे उनकी आमदनी ठीक ठाक होने लगी। उनकी बेटी रीना को पढ़ने का शौक शुरू से था और उसके शौक को मेहनत मजदूरी कर उन्होंने पूरा किया। रीना सेंट जेवेर स्कूल गादगी टूंडी में पढ़ती है। रीना के पिता ने कहा कि उनका जीवन सफल हो गया। वहीं जिला टॉपर रीना ने कहा कि मुझे बाइलोजी में शुरू से रूची रही है और वे डॉक्टर बनना चाहती है। उन्होंने कहा कि पढ़ाई की तयारी के लिए उन्होंने एक चार्ट बनाया था और उसी के हिसाब से वो पढ़ाई कर दी थी। उन्होंने इसका श्रे अपने माता, पिता और घर के बुजुरूगों को दिया है। लिना तुम इस्टेट थर्ट आपर हुई है। भविशी के क्या युजनाया है। भविशी के लिए तो सर अभी मेडिकल लाइन में अपना करियर मनाना है। आपका कहा घर हुआ। मेरा घर बहादूर को टुंडी। पढ़ाई के लाब कितनी महनत करते हैं। हम तो अपना हमेशा ही 100% देते हैं। कितना घंटा पड़ते हैं। घंटे के बाद किया जाए तो 3-4 घंटा ये रेगूलर कितनी है। कितनी हैं।